हेलो गाईज वेलकम बैक तो मैं चैनल दवीगर अनवीशन भाई कोमल एंड वेलकम बैक तो मैं अनदर वीडियो गाईज जिसमें आज मैं आप सब के साथ शेयर करने वाली हूँ यह सारे प्रोडक्स यह है…स टार्ट होने वाले ऐ है एंटी वाने वाले और उंडर और फॉ copied कि सारे products हैं जो मैं आप सबको दिखाने वाली हूँ गाईज और इन सभी products में मैंने actually रखा है कुछ Instagram store से भी मैंने कुछ products मंगवाए थे वो था ये Insight के products and मैंने Insight के जो products थे न ये basically मंगवाए थे Instagram store से Insight के तो आज मैं पहली बर आप सब के साथ इंस्टाग्राम स्टोर का भी most affordable makeup आप सब के साथ शेयर करने वाली हूँ और Amazon का भी तो ये वाला जो मेरा basically haul होने वाला है ये Amazon and Instagram most affordable makeup haul होने वाला है guys and I hope कि आप सब को मेरा ये वाला makeup haul अच्छा लगने वाला है क्योंकि इसमें मैंने सारे के सारे बहुत ही affordable और at the same time बहुत ही अच्छे वाले products मंगवाए हैं guys so guys मेरी इस वाली वीडियो पर बढ़ने से पहले अगर आप सबने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज जाएए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे जिसका नाम है अप उस पर भी इट कर देना ताकि जो भी मेरी वीडियो की upcoming notifications हो वो आप सब क अब आप सब्सक्राइब कर देख सकते हैं मेरे पास यह वाले तीन amazon के बड़े बड़े बॉक्स जो इन वाले प्रोड़क्स है इन में मैंने नेज के related भी प्रोड़क्स मंगवाए हैं वह आप सब को आगे देखनी को मिलेगा गाइस की मैंने क्या कुछ मंगवाया है तो अ नेससेखनी के सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब सकते हैं मैं आपनि लिप्स्टिक घिरी सब्ते सब्सक्राइब कर दो ब्रेन ततरा है है टो है इन एकétait आप लिपश्टिक सब्सक्राइब देख सकते हैं एक मुझे ऐसे आई है कार्ट बोर्ड के पैक में और बाकी सारी यहां पर रबर्ड चड़ी हुई थी गाइस जैसे देशी सी पैकिंग करके बेज देते हैं वैसी सी पैकिंग थी इसकी मैं थोड़ी से डिसपॉंटेड तो थी गाइस बट जब मैंने लिप्सि एक और मेरे पास ऐसी पैकिंग आई थी एमजन से उसमें भी मुझे सिर्फ एक लिप्स्टिक ही रिसीव हुई थी गाइस जो की अगेन वैसे ही खुली हुई थी और यह वाली लिप्स्टिक ना मुझे कहीं ना कहीं लग रहा था कि थोड़ी सी यूजड है बट वहां पे क कुछ ऐसा होता ही नहीं है रिटर्न वगेरा का कुछ भी सिस्टम स्पैशली ओन मेकप प्रोड़क्स तो मैंने कुछ ऐसा इतना बोदर नहीं करा तो मैंने रख लिया तो मेरे पास यह 7 नान ट्रांसफर प्रूफ वाली लिप्स्टिक हैं जो की हैं इंसाइड के और काफी जाधा अफ्रॉडबल वाली है यह वाली लिप्सिक्स और बहुत जल्दी मैं इन वाली सारी लिप्सिक्स पे एक वीडियो लेकर आने वाली हूँ तो स्टे टूण विद मीगाइज पूर देस वीडियो तो यह था मेरे लिप्सिक्स जो मेने इंसाइट की मंगवाई थी औ तो गाइज अभी मेरे पास एक और बॉक्स आता है यह वाला और इस वाले बॉक्स में मुझे दो ही प्रोड़क्स रिसीव हुए थे सबसे पहले जो मैंने और गरी थे न वो इंसाइड की मैंने अल्ट्रा थिन सेकंड स्केंड लॉंग वीर फांडेशन और गरी थी और इस इन दी शेड जिरो वन गोल्डन हनी आई डून नो कि यह वाला शेड मुझ पर जाएगा या नहीं जाएगा बाकि जब मैं ट्राइ करूंगी तो जरूर आप सब के साथ शेयर करने वाली हूं गाइस नेक्स में निमंग वाय था इंसाइड का प्रो कंसीलर पैलेट एंड इस पैलेट इस जस्ट अमेजिंग गाइस क्यूंकि मैंने ना जब यह वाला पैलेट आया ना तो मैंने इसे एकदम से स्वाच करके देखा तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे यह वाला पैलेट एंड काफी अच्छी कंडीशन में मुझे मिले हैं मुझे एक्सेप्ट लिप्स्टिक बाकी सारे चीजें काफी अच्छी कंडीशन में मिली हैं तो मैं थोड़ी से निराश बस लिप्स्टिक से हूँ बाकी तो सारे प्रोड़क्स ओके हैं तो यह देख सकते हैं आप यहां बहु इसमें तो काफी युनीक पैलेट है ये वला तो मुझे अच्छा लगा ये वला पैलेट और इसे के साथ ये वला बॉक्स एमपटी हो गया था गाइस नेक्स जो है वो है ये वाला बॉक्स हैं इसमें मुझे रिसीव हुआ था मैं कोल के दिखाती हूं गाइस तो गाइस मैंने मंगवाया था ये वाला मार्स का फैंटिसी 15 आईशाडव पैलेट मेरी वीडियो पे एक कमेंट आया था कि मैं इस वाले पैलेट को ट्राय करके देखूं मार्स के इसमें तीन वेरियंट आते हैं गाइस बट मैंने थर्ड वाला वेरियंट लिया है क्योंकि मुझे इस वाले आईशाडव के साथ खेलना बहु आईशाडव पैलेट ही मंगवाया है और बहुत जल्दी मैं इस वाले पैलेट पे रिव्यू करने वाली हूं इन डेप्थ रिव्यू करूंगी इस वाले पैलेट कैसा वर्क करता है इसके जो भी शेज हैं वो कैसे हैं मेरी इस वाली वीडियो के लिए भी स्टे टून करते हूं सबसे पहले मैंने और यह मुझे राउंड टू सिक्स्टी बताने टू नाइंटी नाइन रुपीज के अंडर में मिला है और इसमें ना फाइव आपको डॉट्स लगाने वाली स्टेक्स मेल जाती है और यह वाली स्टेक्स वैसे जब उन्होंने पिच्चर दिख मैं आप सब दिखा देती हो कि मुझे कैसे रिसी मुझे कुछ इस तरह से रिसी वुई है तो इसमें सारे ब्रॉश भी मिल जाते हैं आपको अपने न caf्रीकर्ने के लिए मैंने वाली मगवाया तो आप सबके साथ कि मुझे ना colored eyeshadows के साथ खेलना तो अच्छा लगता है बट मुझे different looks भी try करना बहुत जाधा पसंद है guys so उसी के लिए मैंने ये precise वाले जो brushes है ने ये मंगवाए हैं और मुझे doting वाली कुछ looks ना काफी जाधा पसंद आ रही थी यानि मैं काफी inspire होती हूं लोगों को देखके उनकी eye looks को देखके instagram पे तो मैं सोच रही हूं कुछ ना कुछ instagram पे ही मैं भी share करूं तो देखती हूं कि क्या share करूंगी बट अभी मैंने फिलहाल ऐसा सोचा नहीं है कि मैंने क्या share करना है बट बहुत जल्दी मैं instagram पे भी अपनी एक अलग सी look लेके आऊंगी तो अभी दग अगर आप सब मुझे इंस्टाग्राम पे फोलो नहीं कर रहे है तो फ्लीज जा के फोलो कर लीजे मुझे मेरा जो instagram है वह है दा वीगर वीजिन आपको मेरे इंस्टाग्राम के हैंडल यहां पे नीचे भी मेल जाएगा स्क्रीन पे तो आप वहां पर जाके भी चेक कर सकते हैं गाइस तो गाइस उसी के लिए है तो फाइनली देखते हैं कि कब में यूज कर पाती हूं इन वाले ब्रशेज को और जो डोटिंग इनके टूल्स हैं उन्हें अभी आती है नेक्स्ट गाइस कुछ हिस तरह से आया था और यह मैंने मंगवाए थे स्टोंज ही स्टोंज गाइस तो मैं बात कर शृची क्वालिटी नहीं है तो मुझे कुछ दो टाइब के मिले हैं यह स्टोंज को कुछ ऑले करने का सोच रही थी जोम के स्टोंज करने का सोच परिए थी मेरे पास बहुत ही मेरे संटों नहीं हो New kad क्पाधि इंसाइड के स्टोंज में लिए गाइज बारी आती है यह इनसाइड मेकप असेंशल की जो की मैंने पचेस करा है इंस्टाग्राम स्टोर से इसल्फ इंसाइड के स्टोर से तो कुछ इस तरहां से मुझे प्रोड़क्स मेले थे मैं रहा है उनुशे गंदमार के आप सब भी definitely मुझे comment करके मेरे comment section में जुरूर बताना कि आप inside का one brand makeup look देखना चाहते हैं मेरे पास जो first मैंने मंगवाया है वो है oil free flawless ये guys concealer and compact है ये two in one है guys तो मैंने ये वाला मंगवाया है और आप देख सकते कितनी sophisticated way से packaging हो के आई है इस वाले product की जो next है वो है ये inside के multi use loose eyeshadows मेरे पास guys पहले भी loose pigments है Swiss beauty के जो मुझे देखते हैं उन्हें पता है और मेरी उन पे in-depth video भी है guys तो मैंने अभी purchase करें है inside के और ये वाले जो 4 के 4 shades है ना बिल्कुल opposite shades है जो मेरे पास Swiss beauty के हैं तो मैंने बहुत ही different shades इस बार pick करें है inside से क्यूंकि inside पर बहुत ही ज्यादा अलग अलग से shades थे तो मुझे जो unique shade लगे मैंने सारे के सारे pick कर लिये guys तो these are the four मैं आप सबको बता भी देती हूं कि मैंने कौन-कौन से shades मंगवाई है एक है मैंने मंगवाय है 05 Gemstone and the second one is 03 Cherrywood third one is 02 Marine and what a beautiful shade it is guys बहुत ही प्यारे वाला shade है and the last one is 01 Gold Crown तो मैंने यह 4 shades मंगवाई है अभी चलते हैं guys next product पे जो की है यह duo two in one stick आपको एक साइड पे highlighter and दूसरे साइड पे contour shade मिल जाएगा guys और यह वली जो stick है न guys बहुत ही ज्यादा buttery soft and इसके जो quality है मैं आप सबको दिखा ही देती हूं कि इसके quality आप देख से हैं बहुत ही luxurious packaging है इसकी and आपको एक साइड पे यहां पे मिल रहा है contour shade मैं आप सबको swatch करके दिखाते हूं buttery soft contour shade guys यह यह बला and the second one is highlighter बहुत ही ज्यादा pretty highlighter guys यह तो बहुत ही ज्यादा मखन की तरह चलता है यह बला highlighter मुझे यह बला highlighter काफी ज्यादा पसंद आया and I am looking forward to use this stick guys तो देखती हूं कि कब मैं use करती हूं इस वाली stick को मेरे पास जो next है वो है यह बला inside का highlighter मैंने अलग से भी highlighter order गरा था guys और मेरे पास कोई भी cream based highlighter नहीं था तो मैंने यह बला highlighter order कर लिया था तो यह बला जो भी products है ना guys बहुत ही ज्यादा cheap price वाले products है तो this is the packaging of highlighter guys और बहुत ही ज्यादा अच्छी वाली packaging है guys इसकी बस इसकी एक problem है कि इसकी smell बिल्कुल भी अच्छी नहीं है guys and this is the golden highlighter बट मुझे इस वाले highlighter से ज्यादा अच्छा यह बला highlighter लगा मैंने कुछ metallic eyeshadows भी order करे थे inside के instagram store से तो मैंने यह 3 different different shades मंगवाए है metallic eyeshadows में and काफी pigmented लगे मैंने एक को swatch करके देखा था मुझे अच्छा लगा और इनके shades भी काफी ज्यादा unique वाले shades मंगवाए है मैंने जो मैंने एक shade मंगवाए है वो है 10 galaxy and the second one जो मंगवाए है वो है 09 enchanted and the third one is 08 CC अभी चलते है next product की तरफ जो की है मेरा इस haul का last product वो है inside का makeup fixer spray so guys मैं इस वाली spray को भी अपनी वीडियो में यूज करने वाली हूँ और देखूंगी की कैसा work करती है क्योंकि मैंने एक बार spray करके देखा था वो भी hand पे करके देखा था guys तो मुझे इसकी fragrance काफी जादा अच्छी लगी थी इतना मैंने यूज करके नहीं देखा कि यह कैसा work करती है as a setting spray तो मैं इसे definitely as a setting spray भी यूज करके देखने वाली हूँ guys so guys this is my last product इसी के साथ होता है मेरा ये वाला box BMPT guys so guys that was it for my today's video I hope कि आप सब को मेरी ये वाली Amazon slash Instagram का affordable makeup haul अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा हो तो please hit the like button on my this video and also share my this video to your family members and your friends and please subscribe to my channel guys जिसका नाम है The Weaker and Vision by Komal and उसके साथ ही एक bell button भी होगा guys आप उसके भी hit कर देना ताकि जो भी मेरी वीडियो की upcoming notifications और वो आप सब को मिलती रहें guys अभी मैं जवदी ही मिलूंगे आप सबसे मेरी next video में तेल देन बाई guys and thank you अबूँ हुँ झाल कर र debates है हुँ हाiez